नमस्कर दोस्तों मैं आप सभी लोगों का एक वरी फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर चलिए देखते हैं कल के दिन वोले तो मंडे वाले दिन निफ्टी क्या पर्फॉर्म कर सकता है कहां कहां पर्फॉर्म कर सकता है चलिए देखते हैं दोस्तों जैसा कि मतलब हमें तो काम करना है ना हमें तो पैसे चाहिए हमें तो पैसे उसे मतलब है किसलिए कर रहे हम इसलिए कर रहे हैं कि हमको कुछ पैसे मिल जाए हां हम बताएंगे कैसे मिलेंगे no issue in that तो हम कैसे काम करेंगे कल के दिम चलिए कुछ important levels mark कर लेते हैं जैसा nifty चल रहा है वैसा ही bank nifty चल रहा है हाँ वह बात अलग है bank nifty कल अपने high से वापिस आ गया और nifty अपना high पे high लगाए जा रहा है लगाए जा रहा है ठीक है तो अब हम देखते हैं कल के दिन हम क्या और कैसे काम कर सकते हैं अगर market flat खुलता है तो हमें क्या करना है दोस्तों हमें कुछ नहीं करना हमें वेट करना है कि यहां से टूट जाए एक बार यह टूट गया उसके बाद हम एक short में पी को buy कर सकते हैं ठीक है दोस्तों थोड़ा समय इसको छोटा करूँगा इसको हम remove करके दुबारा बना लेते हैं अगर market flat खुलके यह 17,820 इस level को अगर break down कर दे इसके नीचे आ जाए flat खुलके तो हम यहां तक का target assume कर सकते हैं यहां तक का यहां तक क्यों बोलों देखो यहीं से एक तेजी आई थी दोस्तों market में है न तो यहां तक वापिस जा सकता है यह point क्या है चलिए हम देख लेते हैं यह point क्या है दोस्तों यह point है अपना यह 17,740 बस ठीक है दोस्तों यह हो गई नीचे की बात flat खुलके अगर market नीचे चलने लगता है और अगर market flat open होके उपर जाने लगता है तो कोसिस हम यही करेंगे कि call में position इसके उपर ही बनाए इसके नीचे में कोई position ना बनाए ना रस्ते में कहीं बनाए ना ठीक है अगर यहां से market इये मारने लगता है तो यहां पर हम put की position भी नहीं बनाएंगा यहां पर रुक जाएगा market यहां पर रुक जाएगा market बहुत सारे points हैं इसके पास रुकने के नहीं पता कहां से गुं तो हम क्या करेंगे फ्लैट खुल के मार्केट अगर उपर चलने लगता है तो इस पोजिशन ये जो लेवल है अपना 17,950 का इसको क्रोस कर लेगा तो ही कोल की पोजिशन मनाएंगे टार्गेट जादा नहीं रखेंगे मात्र पचास पॉइंट इससे जादा नहीं SL 20 इस पॉइंट का यह ना यह यह चीज इसके नीचे में SL रखेंगे बस और कोई नहीं ठीक है दोस्तों यह बात होगी अपनी फ्लैक अहां गैप टाउन खुल गया तो क्या करें सर सर कुछी नहीं करना हम एक पुट की पोजिशन में बैठेंगे आचा जी नीचे जाने लगेगा तो पुट की पोजिशन में बैठेंगे टारगेट अपना सेम रखेंगे ही हाँ यहां पर अपना टारगेट कम हो जाए लेकिन अगर गैप डाउन खुल के ऊपर चलने लगे तो इसी पोइंट से घूम के वो वापिस आएगा और हम इसी पोइंट पे पुट की पोजिशन में बैठेंगे understood दोस्तो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ एक जोन बना लीजिए आप यह है वो जोन है ना यही पे इसी जोन में घूम फिर के वापिस आ जाएगा निफ्टी ठीक है जी अब बात करते हैं गैप अप की देखो अगर अपी खुल जाता है क्लियर कट मेरा एक ही इंस्ट्रक्शन है इसके ऊपर जाने दे मार्केट को और उसी के बाद हम बाई करेंगे टार्गेट स्टॉपलो सेम है ज्यादा बड़ा टार्गेट नहीं लेना हमने कल के दिन छोटा सा बिल्कुल टार्गेट लेंगे उसमें कोई दिक्कत नहीं है ठीक है एक दिन कम कमा लेंगे पुट की पोजिशन में मिल गई हमें पोजिशन तो बले बले अपनी है ना दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हैं हमारी तो आप लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को चली दोस्तो मिलते हैं मंडे को